ये वीडियो एक काफ़ी इंफॉर्मेशन वीडियो होने वाला है, क्योंकि अक्सर आप देखते हैं कि घर में जो वाटर कूलर यूज़ करते हैं उसके पंप के वायर कभी-कभी ऐसा छोटा होता है, यानी कि वायर कटे होने की या फिर किसी और प्रॉब्लम की वजह से, तो वहाँ पर हम उस वायर की जॉइंट करने के लिए डरते हैं कि कहीं ये जो जॉइंट पानी की टंकी के पास ही ना रहे और उस पर करंट नहीं आए। तो ऐसे प्रॉब्लम आप घर पर ही सॉल्व कर सकते हो। मैं इस वीडियो में बताऊंगा वाटर कूलर पंप के तार जोड़ने का काफ़ी सिंपल और Aasan tarika, ताकि इसमें पानी इसके अंदर नहीं जाए और करंट आने का चांस भी नहीं होगा। हंड्रेड परसेंट सेफ्टी और इजी तरीके से जॉइंट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर इस तार के साथ एक वायर जोड़कर दिखाता हूँ कैसे आप जॉइंट करेंगे। ये देखिए, सबसे पहले तार को एक दूसरे से अच्छे से मिलाकर अच्छे से टाइट कर लेना है। करने के बाद यहाँ पर एक बार ऊपर में हल्की टेप लगा लेनी है, बिजली वाली टेप देख पा रहे हैं। ये देखिए, बिजली वाले टेप पहले लगा दें। उसके बाद आप इसको और ज़्यादा अच्छे से सेफ्टी रखने के लिए ये वाला टेप तो जानते ही होंगे, ये जो टेप है वो टेफ्लॉन टेप होता है। नल वगैरह पानी के लीक को रोकने के लिए इस टेप का उपयोग किया जाता है, ताकि इस टेप से पानी लीक नहीं होता है। तो ये हंड्रेड परसेंट सेफ्टी होता है कि आप इस तरीके का टेफ्लॉन टेप को अच्छी तरीके से इसमें से टैपिंग करेंगे तो इसके अंदर पानी नहीं जाएगी फ्रेंड, ये तो गारंटी है हंड्रेड परसेंट। ये देखिए, आप धीरे धीरे करके एक बार अच्छे से और इस तरीके से वायर को ज्वाइंट करें, टेफ्लॉन टेप अच्छे से लगाएं। टेफ्लॉन टेप को बहुत अच्छे से लगाने के बाद आप फिर से इसमें टैपिंग लगा दें ऊपर से और एक बार, ताकि टेफ्लॉन टेप खुले नहीं और इसके ऊपर अच्छे से कवरिंग हो जाए। ये देखिए, इस तरीके से आप कूलर्स मोटर्स के वायर की जॉइंट कर सकते हो हंड्रेड परसेंट सेफ्टी और काफ़ी सिंपल तरीके से, वो भी अपने ही घर पर टेप और टेफ्लॉन टेप यूज़ करके। तो इस वीडियो से छोटी सी जानकारी था, इस वीडियो से जानकारी मिला हो तो लाइक शेयर कीजिएगा। फिर से लाएंगे हम नई जानकारी लेकर नई वीडियो में।